हेलो दोस्तों, मैं सुमन, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel study by Suman में। तो बात करें हम यहाँ पर सीटेट की आपकी क्लास जो है मैंने अभी तक शुरू नहीं की थी। हालांकि प्रैक्टिस सेट में सीटेट को मैं लेकर चल रही थी, लेकिन आज से आपके जो आपकी सीटेट का ज्योग्राफी है, आपका जो पेपर सेकंड के लिए भी काम आने वाला है और आपका environment में भी ये काम आने वाला है। तो जो आपका ईवीएस हो या फिर ज्योग्राफी हो सीटेट वाला, ठीक है ना, तो सीटेट के लिए ये क्लास रहने वाली है। और मैं कहूँगी ये सिर्फ सीटेट में ही नहीं बल्कि आप किसी भी पेपर में आप देखेंगे तो आपका राष्ट्रीय उद्यान से आता ही आता क्वेश्चन है। तो यहाँ हम बात करें अगर, तो आज की जो टॉपिक रहने वाली है भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। और ये सारी क्लासेस आपकी जो रहेंगी, ये सारी क्लासेस आपके हैंड रिटन नोट्स रहने वाले हैं, जो कि मैं पहले हैंड से अपने नोट करूंगी एक बुक लेट पे, जब उसकी फ़ोटो लेकर फिर आपको मैं समझाऊंगी, क्योंकि बोर्ड पर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और उस पर लिखना, फिर बार बार मिटाना, फिर लिखना, तो बोर्ड छोटा है तो उसमें थोड़ा सा आपका पास टाइम नहीं रहेगा, टाइम ज़्यादा जाता है उसमें, ठीक है। तो ये सारे सब आपके हैंड रिटन होंगे। आ, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट करिएगा, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। तो सभी लोग जो है क्लास को चैनल अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और क्लास को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, फिर कमेंट करिएगा कि आपको क्लास कैसी लगी। और उसके बाद आप अपने से जुड़े जितने भी लोग हैं उन्हें शेयर करके उन्हें भी इस क्लास से जोड़ेंगे, ठीक है। और जिन्हों जो अभी स्टूडेंट अभी बिहार के टीचिंग की तैयारी कर रहा है वो भी जाके प्लेलिस्ट में अपना जीएस का और एसएसटी का और बिहार के जीके का अपना तैयारी कर सकता है, ठीक है। तो बात करें हम पहले क्वेश्चन की, यहाँ पर बात करें राष्ट्रीय उद्यान की, तो एक तरफ आपका देख सकते हैं राष्ट्रीय उद्यान है और दूसरी तरफ राज्य है। अच्छा दोस्तों, मैं सबसे पहले ही सॉरी बोल देती हूँ, अगर यहाँ पर बीच में कहीं पे भी मात्राओं की अगर कोई गलती होगी तो उस पर ध्यान न देकर प्लीज़ आप अपने कंटेंट पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि जो है जल्दबाजी में मुझे ध्यान नहीं है, हो सकता है गलती हो सकती है यहाँ पर, तो आप उस पर ध्यान ना देके आप कंटेंट पर ध्यान दीजिएगा। चलिए, पहला है आपका देहिंग पटकई राष्ट्रीय उद्यान या और रायमोना राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों कहाँ पर है? तो ये दोनों आपका कहाँ पर है? असम राज्य में। कौन कौन सा? देहिंग पटकाई और रायमोना राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ पर है? असम राज्य में है। अगला है आपका कांगरे घाटी राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में कांगरे घाटी राष्ट्रीय उद्यान। पिनवैली घाटी कहाँ पर है? ये पिन वैली आपका कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश वही जिसकी राजधानी आपकी क्या है? शिमला है। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश में आपका पिन वैली घाटी है और यह एक क्या है? नेशनल पार्क है। बात करें हम अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है नंदा देवी बायोस्फीयर में फूलों की घाटी स्थित है। ठीक है, तो ये है कहाँ पर? तो ये है आपका उत्तराखंड में। आपका क्वेश्चन बनता है कि जो है फूलों की घाटी किस राज्य को कहते हैं? तो फूलों की घाटी कहते हैं उत्तराखंड को। और बात करें नंदा देवी बायोस बायोस्फीयर कहाँ पर है? ये भी आपका कहाँ पर है? उत्तराखंड में। ठीक है, नंदा देवी चोटी भी उत्तरा उत्तराखंड में ही है। अच्छा, नंदा देवी और नंदा पर्वत और नंगा पर्वत में अंतर है। नंगा पर्वत आपका हिमाचल प्रदेश में है और नंदा देवी आपका कहाँ पर है? उत्तराखंड में। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, नंगा और नंदा में अंतर है। ये आपका नंगा पर्वत हो जाएगा और ये आपका नंदा। तो आप शब्दों को ध्यान दीजिए, ठीक है, अंतर है, तो इससे कंफ्यूज मत होइएगा। अब बात करें अगले क्वेश्चन की, नील घाटी या नीलगिरी पर्वत पर जो है कहाँ पर है? ये है आपका केरल और तमिलनाडु तट पे है, लेकिन यहाँ पे एक है क्या? शांत घाटी। तो नील घाटी या नीलगिरी पर्वत आपका कहाँ पर है? केरल में है। ठीक है ना, और इसी में आपका शांत घाटी है। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन बनता है कि शांत घाटी किसे कहते हैं? केरल राज्य को। अच्छा, केरल राज्य को शांत घाटी के नाम से जाना जाता है। तो एक क्वेश्चन और बनता है कि भारत में सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? सबसे ज़्यादा जैव विविधता, विभि विविधता, ठीक है ना, तो ये यहाँ पर कहाँ पर पाया जाता है? केरल में ही पाया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी है, इसीलिए इसे शांत घाटी के नाम से जाना जाता है। बात करें हम अगले क्वेश्चन की, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान, तो ये आपका दाचीग्राम कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। अच्छा, जम्मू कश्मीर एकमात्र भारत का राज्य है जो केसर उत्पादन करता है, ठीक है ना, केसर के लिए जाना जाता है। बात करें यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान भारत में है, आपका क्वेश्चन बनता है, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो ये हेमिस राष्ट्रीय उद्यान है जो कि आपका लद्दाख में स्थित है। तो ये इम्पोर्टेंट है आपका, ठीक है ना। ये क्या है? इम्पोर्टेंट है, जो कि आपका कहाँ पर है? लद्दाख में है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। बात करें हम अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है आपका इटंकी राष्ट्रीय उद्यान क्या है? इटंकी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो इटंकी आपका नागालैंड में है। इटंकी नागालैंड में है। बुक्सा राष्ट्रीय उद्यान आपका है। बुक्सा राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में, ठीक है ना, पश्चिम पश्चिम बंगाल में, ठीक है ना। बात करें हम अगला क्वेश्चन, अगला अगला है आपका मा जो है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान और पेंच राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी कहाँ पर हैं? बांधवगढ़ हो गया, पेंच राष्ट्रीय उद्यान हो गया या कान्हा राष्ट्रीय उद्यान हो गया, तो ये सभी कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। इसी में आपका पन्ना भी है। पन्ना पूछा जाता है कि पन्ना कहाँ पर है, तो ये भी मध्य प्रदेश में। और पन्ना किस लिए जाना जाता है? तो हीरा के लिए जाना जाता है। ये हीरे की खान है पन्ना, ठीक है ना। पन्ना जो है राष्ट्रीय उद्यान भी मध्य प्रदेश में ही है आपका। बात करें हम अगले क्वेश्चन की, तो अगला है आपका जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। आ, ये है आपका राम उत्तराखंड में। और जिम कार्बेट को ही अब नया नाम, इसका ही नया नाम क्या है? रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है ना, रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान नाम है। बात करें यहाँ पर कि जिम कार्बेट भारत की पहली, सबसे पहली राष्ट्रीय उद्यान है भारत की, ठीक है, जो कि उत्तराखंड में है। तो ये भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिम कार्बेट, ठीक है ना। अगला है आपका बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान और नागरहोल। देखिए नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान हो या फिर बांदीपुर, ये दोनों ही आपका कहाँ पर है? कर्नाटक में। अच्छा, यहाँ पे दो एक कंफ्यूजन हो सकता है जो मैं क्लियर करना चाहूँगी। बांधवगढ़ भी आपने पढ़ा, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, तो बांधवगढ़ अगर पूछता है बांधवगढ़, तो ये आपका हो जाएगा एमपी यानी मध्य प्रदेश। लेकिन यहाँ पे बांदीपुर पूछ रहा है, बांदीपुर और बांधवगढ़ में अंतर है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान तो मतलब आपका क्या हो जाएगा? कर्नाटक हो जाएगा,
ठीक है, I hope ये बात।
वो समझ में आ गई होगी। अगला क्वेश्चन अगर बात करें हम यहाँ पे, अच्छा ये क्या हो गया भाई, अच्छा, यहाँ पे अगले क्वेश्चन की बात करूं मैं तो अगला अगला है आपका सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी आपके कहाँ पर है? उड़ीसा में। तो भीतरकनिका जो है आपका जो है कछुए के लिए जाना जाता है, मगरमच्छ के लिए जाना जाता है, ये सभी यहाँ पर देखे जाते हैं, ठीक है। तो सिमलीपाल हो गया या फिर भीतरकनिका हो गया, ये सभी आपके कहाँ पर पाए जाते हैं? उड़ीसा राज्य में, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान एकमात्र यूपी का राष्ट्रीय उद्यान है जो कि दुधवा नेशनल पार्क है। तो ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? लखीमपुर खीरी में। ये उत्तर प्रदेश का इकलौता राष्ट्रीय उद्यान है। अच्छा, बिहार का भी एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है ना। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है और ये कहाँ पर है आपका? बिहार में है ना, बिहार में। केबुल लामजाओ बायोस्फीयर, ठीक है ना, ये मणिपुर में है, जिसे तैर, ये केबुल लामजाओ क्या है? विश्व का इकलौता तैरता हुआ बायोस्फीयर है, है ना। तो केबुल लामजाओ आपका मणिपुर में है और नामेरी राष्ट्रीय उद्यान ये क्या है? नामेरी राष्ट्रीय उद्यान है, ये आपका कहाँ पर है? असम में। तो देहिंग पटकई हो गया और नामेरी हो गया, ये सभी आपके कहाँ पर हो जाएंगे? असम में हो जाएंगे। तो ये थे आज के आपके भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान। I hope ये बात आ, ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिए, लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है ना। लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा, ठीक है ना। और बात करूं, आपने अगर नहीं किया है तो आपको तो कम सब्सक्राइब करना ही करना है और अपने दोस्तों को भी करके शेयर करके उन्हें भी इस चैनल से जोड़ना है और सारे क्लास आपको देखने हैं, ठीक है ना। तो ये था आपका सीटेट के लिए। आज से शुरू करूँगी कर रही हूँ मैं environment, जिसमें आपका जीएस जो है आपका जीएस भी प्लस रहने वाला है, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।